पहले भी दो तिन दिन पहले गस्त करके गए हैं और सारी चीज जो हैं सीसी टीवी कैमेरे वगेरा सबी चीज पुटा करके उन्होंने कारी करा है तीन लेयर की करीब करीब सुरक्षा थी पहला लेयर वहाँ शुरू होता था जहां गेस लिस्ट को चेक किया जा रहा था बाकाईदा जिन लोगों के गेस्ट लिस्ट में नाम थे ऊथी उनके आइकाड चेक किया जा रहे थे उसके बाद उन्हें अंधर जाने धिया जा रहा था वो मुबाइल फोन चुकि अलाओ नहीं था तो वाकायदा चेक किया जा रहा था उसके बाद लोगों को अंदर जाने दिया जा रहा था उसके बाद करीब 110 से 20 के आसपास लोग जो थे वो यहां पर मौझूद थे और यहां पर वाकायदा जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर शादी होती है संदीब के पिताजी मौझूद है शादी पूरी हो चुकी कंप्लीट हो चुकी अच्छे सा शादी हो गई सारी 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 सुरक्षा के कड़े इंतजाम थे तो निश्चित तोर पर शाधी पूरी हो चुकी है संदीप की माता जी भी मौजूद है शाधी को लेकर जिस तरीके से आप लोग काफी दिनों से तयारियां कर रही थी अब शाधी पूरी हो गए आपने आशिरवाद दिया वरवदू को शादी के बाद संदीप वापस चले गए इसको लेकर तो ये निश्चित तोर पर संदीप की मा थी और वो पिता जी थे अब हम आपको तस्वीरों के जरीए दिखाएंगे ये जगह मंडप सजा हुआ था जहां वाकाइदा फेरे लिए गए शादी की जो रश्म होते हैं उन् जो निर्धारित था समय था और जो पंडित थे उन्होंने उसी समय पर जो है शादी फेरे करवाए यहां पर संदीप जो है वो बैठा हुआ था बगल में अनुराधा चौदरी जो थी वो यहां पर बैठी हुई थी अब कहा जा सकता है जहां पर जैमाल होता है उस जगह प जैमाल होता है और उसके बाद जो रिष्टेदार होते हैं वो करके आते हैं और बाकाइदा फिर फोटोग्राफी भी होती है उसके बाद आपको तस्वीर दिखाएंगे आप देख सकते जहां पर नाश्टे की बेउस्था थी खाने की बेउस्था थी और जो गेस्ट आये है वो बाकाइदा यहां पर जो खाना था उसे उसका लुफ्ट उठा रहे तक चार से कहा जा सकता है दस से चार बजे के बीच का जो समय था वो निर्धारित किया गया था नौ बजे के आसपास अनुरादा चोधरी पहुचती हैं और एक घंटे बाद करीब जो है वो यहां पर काला जठीडी आता है और उसके बाद यहां पर शादी की रश में पूरी की जाती है इस किया को बनाया था आपने यहां पर बनाया था हमने चौमें टिक्की और बला बापड़ी पनीड चीला गोलगप्पे अच्छा आपने इससे पहले कभी देखी ती जब करी सुरक् और एक ओन पर ते तो आप कोई कई डर लग रहा था नई डर फिल्कुल भी नहीं लग रहा था डर नहीं लग रहा था दर नहीं लग रहा था लएक पर शुरक्ष्चा और कर्सक्रीमें करें पर आज थोड़ा यहां पर काम करके एक अलग ही अनुभा हुआ है तो जर तो नहीं लग रहा था आप लोग इसमें डर की कोई वजह नहीं ती क्योंकि सबी लोग थे पुलिस परसासन का बहुत बड़ा योगदान था काफी मातरा में पुलीस वाले यहां पहले भी पुलिस के लोग यहां पर आये थे हाँ पहले भी दो तिन इन पहले गस्त करके गए हैं और सारी चीज जो है सीसी टीवी कैमरे वगेरा सभी चीज पुक्ता करके उन्होंने कारी करा है तो निश्चित तोर पर इन सभी का एक ही कहना है कि अलग टाइप का अनुभव था क्योंकि इनके लिए ये एक तरीके से कहा जा सकता है पहली ऐसी शादी रही होगी जहां पर गेस्ट से ज्यादा जो हैं वो पुलिस कर्मियों की मौझूदगी थी लोकल पुलिस के अलावा स्वाट के कमांडो थर्ड बटालियन की टीम इस्पेसल सेल की टीम दिली पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम यहां पर मोझूदती हाँ जी आप क्या बना रहे थी तन्दूरी रोटी अच्छा ये बदाईए ऐसी साधी आपने पहले इससे पहले कभी देखी दि पहली बार देखी है वाई साथ किस थी शादी कालीव अच्छे बसेडी की तो देखे यह शादी जो है कई दिनों से चर्चाओं का विश्य बनी हुई है और कहीं न कहीं यह जो स्टाफ है वो भी इस बात से भली बाती वाकिफ था कि शादी किसकी थी है हाला कि इन लोगों का ये कहना है कि इने डर नहीं लगा किसी तरीके की लेकिन जो सुरक्षा थी जिस तरीके से इस तरह की की ये पहली शादी इन्होंने देखा ऐसी शादी देखी थी आपने कभी पहले भी पहले बार देखी थी और ये जानते थे किसकी इन तो आप देखके अपने में अगया हुआ निये जब आपने देखा इतनी पुलीस और इतनी साइचत डर नहीं लगा नहीं लगा थोड़ा तो अचंबे में पढ़े होंगे कि किसी शादी यह है तब आपको पता चला कि काला जत्धेडी और उसकी शादी है कल सही आ रहा था टीबी पर टीवी पर तो ये तमाम वो लोग हैं जो यहां पर काम कर रहते और यह देखिए यहां पर जो गेस्ट जो महमान आये थे उनके खाने पीने कामान take किया गया था बाकाईदा यहां पर जो महमान थे वो खाना खा रहे थे हला कि जो गेस्ट लिस्ट थी वो करीब देड़सों के आसपास थी लेकिन तमाम तरीके की चुकि सुरक्षा की इस तरीके की इंतजाम थे नियम थे महमानों को जो भी महमान यहां पर आ रहे थे उनका अ अधार कार्ट नहीं लेके आये थे और इसी वज़े से उनकी एंट्री नहीं हो पाई करीब 110-120 के आसपास बताई ये जा रहा है कि यहां पर महमान पहुचे थे लेकिन महमानों से जादा संख्या में पुलिस कर्मियों की यहां पर मौजूदगी थी अब हम आपको तस्वीरो के जरिये कुछ दिखाना चाहेंगे कि कहां पर पुलिस की मौजूदगी थी देखे ये बैंक्वेट हॉल है इसके चारो तरफ पुलिस कर्मियों की मौजूदगी थी उसके अलावा जो आफ छट देख रहे हैं जो आसपास ये अभी फिलहाल चुकि शादी पूरी हो चुक की तैनाती की गई थी पुलिस कर्मियों की तैनाती की गई थी और वो बाकाइदा गन के साथ यहां पर मौजूद थे काला जठेडी जब आता है एंट्री करने के बार वो इस रूम में यह आफिस है यहां पर रखा जाता और यहां पर बाकाइदा थर्ड बटालियन की टीम जो है वो मौजूद रहती है एक तरीके से कड़ी सुरक्षा घेरे के बीच काला जठेडी यहां पर रहता है और उसके बाद शादी के लिए वो तयार होकर स्तेज पर जाता है जहां पर जैमाल होता है और उसके बाद फिर यहां पर यह जो मंडप है यहां पर शादी की टाइम्सनाव नो भारत दिल्ली